मुल्क का नागरिक अगर अपनी आवाज को उठाने के लिए सड़क पे बैठेगा तो क्या देश की सरकार उन्हें लाठी और डंडों से पिटवाईगी हैं बचास-पचास-चासी साल के बुजूर्गों के उपर लाठी और डंडे मारे जाएंगे और अई और होता है तो कहते हैं लोगपंत्र खत्रे में आ गया पेट्रोल के दाम पूछ रहो तो कहते हैं अफगानिस्तान चले जाओ आज किसान को मारा गया पीटा गया बताइए पिटवाने वाले नेता क्या हिंदूस्तान के हो सकते हैं यह सबसे बड़े देश के गद्दार देश के जैचंद नेता हैं जो किसानों पर लाठी चार्ज करवा रहे हैं कितने सा जमीर अगर आपका जिंदा है तो एक बार न्यूस चैनल को खोल के देख लीजिए नीचे पतली सी छोटी सी हैडिंग की तो मैं कहता नहीं हूँ कोई जैनल नहीं दिखा रहा है किसान को लेकर सबको वाँ अफगानिस्तान में दिख रहा है यह अफगानिस्तान में क्या हो रहा है हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के मुल्क के नागरिकों को बेरामी से लाटी और गंडों से ठीटा जा रहा है, वो आपको अच्छा लग रहा है, वो आपको दिखाया नी जा रहा, क्योंकि वो दिखाने की अउकात आपकी नहीं है, तो इस देश के अंदर महिलाओं के साथ बलतकार करने वाले, क्या कुल्चिप सिंग सैंगर को इस दे एक मुख्य मंत्री सबसे खटारा मुख्य मंत्री है, जो जै जवान जै किसान वाले देश में किसान पर लाटी चार्ज करवा रहा है, नो महीने से सरकार कितनी अवकात तो है नहीं कि किसानों को घर भेजने की वापसी की बात करें, और ये वापसी भेजने का तरीका देख चुड़वाया जाता है और आज फिर एक बार फिर हर्याना के खटारा मुख्यमंत्री मनोर लाल खटर के द्वारा देश के किसान को लहू लुहान किया गया उसके ओपर लाटी चार्ज की गई बुरी तरीके से बेरहमी से मारा गया पीटा गया क्या लोगों का पेट घरना पेट भरना इस देश के अंदर अपराध है जब पेट भरने वाला इस देश के अंदर मुझरिम है वो आतंकवादी है वो टेरिस्ट है देश द्रोई है आर्टिकल 19 के तहट देश के सुप्रीम कोट को इस बात का जवाब देना होगा कि क्यों दे तो क्या देश की सरकार उन्हें लाठी और डंडों से पिटवाईगी हैं पचास-पचास-चास-चास साल के बुज़ूर्गों पर लाठी और डंडे मारे जाएंगे और आप समझते हैं कि देश के अंदर लोग चुप रहेंगे कोई देश के मुख्यमंतरी के खिलाब बोल द तो उसको उठाके जेल में बंद कर दिया जा रहा है आप डेमोक्रेसी में रहते हैं या पिर कहां रहें आप लगता है आप कोई डेमोक्रेटिक कंट्री है सबसे पहली बात तो यह है कि यह जो अधिकारी है मैं आपको बता दूँ यह अधिकारी को अपनी मर्जी से बयान नहीं देते इन अधिकारियों को परसे ओर्डर साते हैं और देश के नेताओं को इस बात का जवाब देना होगा कि जिस कुर्सी पे वो बैठे हैं जिस जय जवान जय किसान वाले देश में जिल लाल बहदुर शास्त्री के देश में जिस भगत सिंग राजगुरु और सुखदेव के देश में देश के किसान को बेरहमी से मारा गया क्या आज देश के अंदर देश का लोकतंतर खत्रे में नहीं है बताइए एक और अगर ये महाराश्य के अंदर होता है या कहीं और होता है तो कहते हैं लोकतंतर खत्रे में आ गया पेट्रोल के दाम पूछ रहो तो कहते हैं अफगानिस्तान चले जाओ आज किसान को मारा गया पीटा गया बताइए पिटवाने वाले नेता क्या हिंदुस्तान के हो सकते हैं ये सबसे बड़े देश के गद्दार देश के जैचंद नेता हैं जो किसानों पर लाठी चार्ज करवा रहे हैं किसानों को मारा जा रहा है पीटा जा रहा है और लोग चुब बैठ के देख रहे हैं तमाशा देख रहे हैं 9 महीने से सरकार की आउकात नहीं है साढ़े 600 से जजादा किसान भाई हमारे शहीद हो गए सरकार तो बैठके यहां पर जैसे कोई मदारी का तमाशे चल रहा हूँ यहां डुगडुगी बजरी हो इस तरीके से देख रही है ध्यानी नहीं दे रही है और सबसे बड़ी बात आप यह देख लीजिए नैशनल चैनल को खोल के देख लीजिए एक बार जो लोग हमें गाली भी देते हैं ना उनके जी भी बी कह रहा हूंfire इतना सा जमीर जन्दा है ना इतना सा जमीर अगर आपका जन्दा है तो एक बार नियूस चैनल को खोल के देख लीजिए नीचे पतली सी छोटी सी हेडिंग की तो मैं कहता नहीं हूँ कोई चैनल नहीं दिखा रहा है किसान को लेकर सबको वह आफगानिस्तान में दिख रहा है कि अफगानिस्तान में क्या हो रहा है हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के मुल्क के नागरिकों को बेनायमी से लाटी और डंडो से पीटा जा रहा है वो आपको अच्छा लग रहा है वो आपको दिखाये नहीं जारा, क्योंकि वो दिखाने की आउकात आपकी नहीं है क्योंकि ये लोग TRP खरीदेने वाले चैनल जो देश के अंदर, जो जरासी बात को कह देते हैं सुत्रों के हवाले से खबर पता चलिए उनके सुत्रों काता पता नहीं होता सबसे पहली बात आज उन देश के जैचंदों से सीधा सवाल कहां गए आज अन्ना हजारे जो इस रामनीला मैदान पर लोकपाल की मांग किया करते थे किसान के लिए उस कुम्बकरन को जगाना पड़ेगा उस कुम्बकरन के घर तक गई जगाने के लिए वो कहता है कुम्बकरन की मुझे सुनाई नहीं देता बताईए आप हमें भी अच्छा नहीं रहता है कि एक किसी बुजर्ग के लिए ऐसे शब्दों को बोलना लेकिन वो किसान के लिए आवाज नहीं उठा सकते मर गया लोकपाल अन्हाजारे भी heta हुआ है तमाननेते जिन्दा बैटें शिमधिप भी जिन dwa गयोी मर तो लोकपाल गाते एस लोकपाल की मांग की हारते थे बताईए आज किसान को पोस्टर लगवाएं के कहां गए सारे के सारे लोग पता करिए लोगों का कहां ये अपनी आरी फसल काटने के लिए फसल काटने वाले गहूं जो असली किसाने वो तो सड़क पिट्राएं और आप तो मुंबई में अपनी आलीशान कोटियों में बंगलों में बैठे हुएं में अपनी और भाई कौन से ती रंगे का सम्मान करते ये बता दीजीए तीरंगे का सम्मान करते हैं टिरंगे का सम्मान इस तिरंगे के सम्मान नहीं है तीनों के तीनों रंग तिरंगे में एक एहम भूमी कदा करते हैं बारतिय जंता पार्टी के लोगों को यह नहीं पता होगा कि यह लड़ाई जो होती है देश में जंगे जो होती है इस तिरंगे के खातिर होती है और इन्हों ने अपनी पार्टी विशेश का जंडा उपर रख दिया, किसान को पिटवाने वाले देश में, इस देश में किसान को मारा गया, और ये देश के इतिहास में ध्यान रखिएगा, ये काले अक्षरों से लिखा जाएगा ये दिन, दूसरी बार देश के किसान को इस आंदोरन के तैट बेरहमी से मारा गया, बे किसान को बहुत दिन नौ महिने से लोग पूछते हैं जब लोग को पता चलता ना कहीं से तो लोग फोन करकर करके पूछते हैं कि आज भी धरना चल रहा है क्योंकि कोई किसानों और नहीं हैं दिखाने वाले अंबानी अडानियों को उद्योग पतियों को ये चार लोग इतना देश के अतिहास में पहली बार हुआ कि कंटेनर की दिवार लगा के देश का चरंगा जंडा लहराया गया और किसान को बेरहमी से बुरी तरीके से आज जो मारा गया है देश के लोगों को अपने इमान को जगाना होगा देश के लोगों से निवेदन है कि लाटी और डंडे से नहीं कानून के जरीए संविधान के जरीए अगर आप लिखना जानते हैं तो लिखने के जरीए बोलना जानते हैं तो बोलने के जरीए देश के किसान को सयोग करें समर्थन दें क्योंकि अगर किसान ऐसी सड़कों पर लाटी रंडे खाते हुए मर गया ना तो ध्यान रखिएगा कि आप वो दिन दुबारा आएगा इस देश के अंदर जो वो अमेरिका से सड़ा हुआ गेहूं इस देश में आता था था ना ये सरकार आपको दुबारा से वही दिन दिखा देंगी वो सड़ा हुआ गेहूं आपको दुबारा से दिला देंगी इसलिए आज आप काले कपड़ा पेहन के हम विरोध करते हैं इस सरकार का और इन सरकार के तीनों काले कर्शी कानून का आप एक बात मुझे बताइए कि सरकार कहरे ही है एक और किसान को लेकर अभी कुछ दिनों पहले आपने देखा सुप्रीम कोट से किसान को लेकर क्या बयान आया है आप सभी ने देखा वो जज्जमेंट जो सामने आया है उसके बाद किसान के ओपर करनाल के अंदर इतनी बुरी तरीके से लाटी चार्ज शरम नहीं आती हैं हम भाई लोकतांतरिक देश में रहते हैं इस लोकतांतरिक देश में लोगों को एक ही अजादी है और वो है अपने विचारों की सुतंतर विचारों की अजादी इस देश के अंदर महिलाओं के साथ बलतकार करने वाले क्या कुल्दीप सिंग सेंगर को इस देश की कानून ने इस देश की नियाई पालिका ने सड़क पे घसीट के लाठी और डंडे से मारा क्या इस देश के कॉंसिटुशन ने आसराम राम रहीन चिर्मैनन जैसे लोगों को सड़क पे घसीट के मारा तो आपकी हिम्मत और उकात क्या होती है कि आपने किसान को डंडे से मारा बताईए मतलब बलतकारियों को लेकर आतंकवादियों को लेकर एक बात मुझे बताईए चलिए तो किसान है अभी थोड़े दिन पहले आपने अफ्तर परदेश के अंदर आतंकवादी पकड़े गए थे पता चला था न वो आतंकवादी थाने के अंदर गए आज तक पता चला कि उन्होंने क्या बयान दिया बताईए वो आतंकवादी थे तो जंता के सामने यहीं मारना चीए तो उन्होंने रोड पे लिटा कर क्यों नहीं मारा सरकार ने और सरकार बताती भी नहीं है कि आतंकवादियों ने क्या बयान दिया बताइए ना पुरे देश को जानने का हक है कि क्या बात हुए आतंकवादियों से क्या बयान दिया उन्होंने अगर वो रिमांड पे हैं तो कहा है वो रिमांड पे पता चलना यह नहीं बताते किसी बात का काई बात की लोग संथरी की अजादी अजादी नहीं चाहिए हमें इस से कम से कम इसे बड़ी आज़ादी तो अंग्रेश देते थे कम से कम उनके राज में हिंदुस्तान एक तो था हिंदुस्तानी एक साथ तो थे मजबूती से तो खड़े थे एक साथ लड़ाई में तो खड़े रहते थे वो कम से कम आप ये समझो विदेश से आके हमें मारते थे ये समझ लवा लेकिन ये हिंदुस्तानी होते हुए हिंदूों का खून हिंदुस् आपके बच्चे तो विदेशों की university में पढ़ रहे हैं आपके बच्चों कितनी उकात नहीं है तमाम नेताओं को बोल रहा हूं आपके बच्चों कितनी उकात नहीं है BJP के नेता और वो सेल वाले शेलिब्रिटी दर्मेंदर हेमा मालनी ठीक है आपके सनी देवल इन जैसे सेल वाले सेलिब्रिटियों को कहना चाहता हूँ और वो कंगना रनावज जैसे लोग जो बोलते हैं किसानों को लेकर बोलते हैं कि आतंकवादिये टेर्रिस्ट हैं खालिस्तानी हैं विकाओ लोग हैं अरे अपने जमील को जगा के देखिए और बताईए आपके माबाप या आपके खांदान में ऐसे कितने लोग हैं जो देश की इफाज़त करने के लिए सरत पर जाते हों ये किसान हैं जिसका बेटा सरत की इफाज़त भी कर रहा है और आप जैसे लोग जो देश के किसान पर लाटी चार्ज करते हैं उनका भी पेट भर रहा है लेकिन आपको शरम ही नहीं आती है आप लोग की आँख में तो पता नहीं कौन सा बाल है जो आपको किसान नजर नहीं आता है इतनी बेरहमी से पिटवाएंगे देखनी रहे हैं कैसे पिटवाया जा रहा है उन्हें किसी का सर फटे, किसी की तांग में चोट लगे, कोई 80 साल का हों, पचास साल का हों, कोई भी हो, मारने से मतला बंदा दूंदू यह बात तो परदान मंतरी से पहले कह सके हैं ना कि यह तो मुटी बर्वोग हैं और अंदोलन जीवी हैं तो आप बात करते हो ना उन आंदोलन जीवी की बदूलत ना आप इस देश के अंदर लोकतंत्र में बोल पा रहे हो वरना आज किसी अंग्रेज के घर में बैठ के ना उसके जूते और चपल चाट रहे होतें साफ कर रहे होतें इन आंदोलन जीवी की बदूलत आपको अजादी मिली है शोतंता मिली है आंदोलन जीवी थे गाजगुरू सुखदे भगस सिंग एक बार भी नहीं सोचा देश के अपने लिए कि अपने घर की जब उनकी शादी करी किसने घुलामी करी और किसने मुगबरी करी ये लोग देश के गद्दारें देश के जैचंद हैं और जिसकी बदूलत आज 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 आपको देश अजाद मिलाए ना उन सुतंता सेनानियों को तो ये लोग याद भी नहीं करते हैं सरकार को प्रशासनी क अधिकारी तो यहां भी बैठे ये बैटे प्रशासनी क अधिकारी पीछे देख लिजिए बैरिकर्स लगा रखे हैं लेकिन यह प्रशासनीक अधिकारी नौ महिने से बैठे हैं अब तक कोई लाटी चार्ज नहीं कहीं एक बार प्रशाशन की तरफ से इनको और आजाएं यह अभी आप पे लाटी चार्ज कर देंगे यह तो प्रशाशन के अंडर बंदे पड़े हैं और जो अधिकारी इनके विरोध में बोल दे चाहें वो पूर वाईएस माइंदे होते हैं और वही लोग कानून को तोड़ते हुए इस परकार क्या दे रहे हैं तो उनके आप सुनिए वो लोग यह दे रहे हैं इसके बाद जा स्यादा वीडियो वाईरल हो गई लोगों ने इसके बारे में बोल दिया तो क्या होगा उस अधिकारी को लेनाजीर क तूटी हैं जिनों के सरों में चोट लगी है क्या वो ठीक हो जाएंगे बताइए सरकार अपनी जिम्मेदारी का ठीकरा अधिकारियों पर फोड़ देती है लेकिन असल में जिम्मेदार तो सरकारे इस देश के नेता हैं जो चला रहे हैं जिनको यह नहीं पता कि देश में असल में जिनको यह नहीं पता की देश के दर की जन संक्या कितनी है अबादी कितनी है वह नेता लोग जो आ जाते हैं जिनकी डिग्रियों का पता पता नहीं वो देश चला रहे हैं आज अधिकारी नेतां के आगे इतने मजबूत करता कौन है बताएए आप देख लीजी अ स्क्राइव करें। इस का नाम देज्गनात्य नाव थीक हैं आप इन्हों आप तिन छे लोग 0 जोग एजिसका बेटा सरच की हफाज़PI ले लोग है करना। ये बुब्जूर्ग को छड़े Business लह रखत सबस्रेये का इन PM बैटके तनका खाओ, आलिशान कोटियों में बैठो, मकमली कंबल और विस्तरों में जाके सो, यही ठेक है उनका, किसान के लिए सोचिए, कौन, अरे हम क्या करें, हमने तो इसलिए बना दिये, जब वो बोल रहा है, कि मेरा चाय मैं तो फकर फकीर हूँ, मैंने भीक मांग के है, हमने सोचा कि एक गरीब आदमी को कुर्सी बे बिठाएंगे, तो भाईया देश का भला होगा, चाय बेखने वाला, अब हमें क्या पता था, चाय बेखने वाला कब देश बेख देगा, हमें थोड़ी पता था, तो किसान का समर्तन कीजिए, सहीओ कीजिए, जैहिन, जै